हम चर्चा कर रहे हैं Modern Banaras की। Modern Banaras कितना बदला, क्योंकि ये पीएम मोदी का संसदीय क्षेत्र है, यहाँ बहुत काम हुआ। गंगा में क्रूज चले, कॉरिडोर बना, यहाँ सड़कों का जाल बना, नई नई ट्रेन आई, रेलवे का मॉडीकरण हुआ, यहाँ पर आपको बता दें आधु आधुनिकरण हुआ रेलवे स्टेशन का, बहुत सारे काम हुए और उसी पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन यहाँ ज्ञानवापी का भी मुद्दा है जो जोर शोर से चलता है। ज्ञानवापी से जुड़े तमाम वकील भी हैं हमारे साथ। आपको बता दें काशी विश्वनाथ मंदिर के CEO साहब भी हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है विश्वभूषण जी। पहले तो चर्चा की शुरुआत आपसे ही करूंगा, माइक ले लीजिएगा सर। हम बात करें Modern Banaras के, कितना बदला ये बनारस और कह सकते हैं कि वाकई में मॉडर्न हो गया है बनारस, ये काशी जो बहुत पुराना शहर माना जाता है दुनिया का।
देखिए, अगर इस विषय पर अगर हम बात करेंगे, मॉडर्निज्म की बात करेंगे, आधुनिकता की बात करेंगे, तो सबसे पहला जो सूत्र है जो हमारे परंपरागत रूप से हमारे विद्वानों ने बताया है और जो मैं भी व्यक्तिगत रूप से सनातन धर्म का पालन करने वाला, सनातन धर्म में मेरा जन्म हुआ है और उसके प्रति मेरी निष्ठा भी है, जो ब्यूरोक्रेसी में एक पद मेरे पास है, इसके अतिरिक्त व्यक्तिगत राय भी एक इसमें होती है। तो कहा गया है भारत का भविष्य उसके अतीत में है, यह बड़ा प्रसिद्ध वाक्य है। और भारत के अतीत को सजोने का जो कार्य सबसे ज़्यादा जटिलता के साथ सबसे ज़्यादा दुरूह कार्य के रूप में किया है वो काशी ने किया है। तो काशी का आधुनिक होना भी काशी की प्राचीनता को ही और उकेरने वाला है। काशी में आधुनिकता का सबसे बड़ा सिंबल जो है आज, सबसे बड़ा प्रतीक जो है, जैसा आपने पहले बताया, आपने भी नाम लिया अभी, श्री काशी विश्वनाथ मंदिर कॉरिडोर है। तो श्री काशी विश्वनाथ मंदिर कॉरिडोर के माध्यम से भगवान विश्वेश्वर का जो स्वरूप है, उनका जो आंगन है, वह जो बिल्कुल आधुनिकतम रूप में सामने आया, तो यह आधुनिकतम स्वरूप उस प्राचीन वैभव के ही पुनरावृत्ति सा प्रतीत होता है। काशी जब विश्व में तमाम जगहों पर गुफाओं की सभ्यता और जंगलों की सभ्यता में लोग बर्बर और आदिम जीवन जी रहे थे, उस समय भी काशी ज्ञान का केंद्र हुआ करता था। उस समय भी काशी में विश्वेश्वर विराजते थे और काशी विश्व सभ्यता का प्राश्रय स्थल था। शंकराचार्य अपनी विद्वता को मान्यता देने काशी पधारते थे। काशी सोलह महाजनपदों में से एक महाजनपद था। काशी राजनीतिक रूप से भी बहुत श्रेष्ठ था। काशी का जो पौराणिक आख्यान है वह भी मिलता है, धार्मिक आख्यान भी मिलता है, सांस्कृतिक आख्यान भी मिलता है। तो जो प्राचीन वैभव बीच में मध्यकाल में कुछ बर्बरताओं के कारण, कुछ आक्रमणों के कारण कुछ मलिन हुआ था, यह हम सभी स्वीकार करते हैं, सभी मानते हैं कि जो विदेशी आक्रमण हुए, विदेशी आक्रांता आए, विदेशी शासन रहा, उसमें हमारे तमाम वैभव, तमाम प्रतीक नष्ट किए गए, तमाम वैभव, तमाम प्रतीक मलिन किए गए और जो सभ्यता थी उसका क्षरण हुआ था। अब वह सभ्यता पुनः सर उठा रही है, पुनः एक वैभव के साथ आगे बढ़ रही है। मेरा व्यक्तिगत मत है और यह आप लोग भी अगर महसूस करेंगे, सभ्यताएँ जीवंत होती हैं।
सभ्यताएं ऑर्गेनिक होती हैं, तमाम सभ्यताओं का उत्थान पतन मृत्यु ये हुई है। सनातन सभ्यता जीवंत है और उस जीवंत का जो न्यूक्लियस है, जो केंद्र बिंदु है, जो नाभि है, वह काशी और काशी में बैठने का सौभाग्य में प्राप्त हुआ है।
जी मदन जी, चर्चा तो हम ज्ञानवापी पर भी करेंगे, लेकिन सबसे पहला सवाल, क्योंकि हमारे शो की थीम यही है कि Modern Banaras वाकई में बदल रहा है बनारस, बदला है बनारस, और आप देखते हैं कि अभी और संभावनाएं भी हैं इस बनारस में काम करने के लिए।
काशी हिंदू विश्वविद्यालय का कुलगीत है, उसका एक पैरा है, प्रतीच प्राची का यह मेल सुंदर, तो वो काशी के संदर्भ में कहा गया है। यहाँ अर्वाचीन और प्राचीन दोनों का अद्भुत समन्वय है और दोनों को ही लेके चलना चाहिए। जैसा कि हमारे अधिकारी ने कहा, ये कार्य हो रहे हैं, परंतु जो हमारी सांस्कृतिक विरासत रही है, आर्कियोलॉजी के अनुसार भी रही है, उसको यथावत रखते हुए उसमें आधुनिकता का समावेश होना चाहिए। और काफ़ी कुछ बदल रहा है, दुनिया के साथ कदम ताल भी काशी को करना है, इसलिए मानते हैं कि हर विषयों को लेके समन्वय स्थापित होना चाहिए, क्योंकि यह सभ्यता का शहर है और वैश्विक इसकी पहचान है। तो मूल पहचान आधुनिकता के प्रवाह में बह न जाए, तो उसका भी ध्यान रख के उसकी प्राचीनता को भी संजोते हुए इसका विकास होना चाहिए, और वो हो रहा है, अच्छी बात है।
सर मेरा आपसे सवाल है, क्या बदल रहा है काशी, वाकई बदला है या फिर बदलने की ज़रूरत है?
देखिए, सनातन संस्कृति जो हजारों लाखों वर्षों से है, उसका मूल मंत्र है कि वो समय के साथ साथ अपने आप को परिवर्तित करता रहा। तमाम सभ्यताएं इस धरती पे मिट गई, लेकिन जो सनातन संस्कृति हमारी है वो परिवर्तनशील होने के कारण ही आज भी दुनिया का सबसे प्राचीन जीवंत शहर ये काशी है। काशी जो है ज्ञान का ये केंद्र बिंदु है, बीज तत्व है, और काशी से ही दुनिया में ज्ञान मानवता जो फैला है वो काशी से ही। काशी ने जब मुहर लगाया तो शंकराचार्य शंकराचार्य हुए। काशी विद्वत्ता का, ज्ञान का, सभ्यता का, संस्कृति का यही मुहर लगती है और तब माना जाता है कि भाई काशी जो है, इसलिए काशी हमेशा परिवर्तनशील रहा है। हजारों वर्षों पहले भी काशी था और आज भी काशी है। इसलिए हजारों वर्षों पहले काशी था और आज भी काशी है।
सर थोड़ा माइक नजदीक कर लीजिएगा।
दुनिया में तमाम सभ्यताएं, संस्कृति, शहर, नगर सब मिट गए, लेकिन काशी जीवंत आज भी है। इतिहासों में पढ़ा जाता है कि रोम है, तमाम जो है शहरें सभ्यताएं रही हैं, लेकिन काशी जो जीवंतता जो काशी में, इसलिए कि वो परिवर्तन होते समय के साथ परिवर्तित होता रहा है। तो और रह गई आधुनिकता की बात, तो आज आधुनिक रूप से भी काशी प्राचीनता को समेटे हुए एक आधुनिक शहर बन चुका है।
लेकिन लेकिन सर आपने जिक्र किया और सर ने भी, सभी लोग जिक्र कर रहे हैं काशी की खासियत बनारस में है क्या, लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि अयोध्या के बाद अब ये काशी सियासत का केंद्र बन गया है, अब ये काशी हिंदू मुसलमानों का केंद्र बन गया, ऐसा क्यों?
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि शिव जो है महादेव, एक ऐसी शक्ति है जो राजनीति को भी प्रभावित करता है, अर्थ को भी प्रभावित करता है, समाज, संस्कृति, धर्म, सब सारे तत्वों का, समाज का, व्यक्ति का जो सारे तत्व हैं सबको प्रभावित करता है।
मैं आऊंगा।
इससे राजनीति आप अलग नहीं रख सकते हैं। करोड़ों करोड़ लोग आस्थावान हैं जो महादेव के प्रति समर्पित हैं, तो आप राजनीति से कैसे राजनीति को अलग रखेंगे?
नहीं, मुद्दा तो वही है ना, मंदिर और मस्जिद, ज्ञानवापी।
नहीं, मुद्दा मंदिर मस्जिद नहीं है। मंदिर हमारी सभ्यता और संस्कृति का केंद्र है। हम पुनः उस संस्कृति की ओर बढ़ना चाहते हैं। वो जो हमारी विरासत रही है, महान परंपराएं रही हैं, उस परंपरा को हम पुनः चाह रहे हैं कि भारत में जो स्थापित हो, जिसको मंदिर जहाँ से संचालित होते हैं, मंदिरों से ही संचालित होता था। मानवता, विश्व कल्याण, सबका मंगल हो, ये कामना जो ये मंत्र उसी मंदिरों से निकलता था। इसलिए हम चाहते हैं कि वो मंदिर पुनः हमारा जो स्थापित हो और जो आक्रांताओं ने तोड़ा वो सभ्यता ध्वस्त हो। जो परंपराएं रही हैं, मानवीय परंपरा रही है। हम विश्व कल्याण की बात करते हैं, हिंदू मुसलमान की बात नहीं करते हैं, उसमें मुसलमान भी आता है और जीव जंतु भी आते हैं, यहाँ तक कि पत्थर, नदियाँ, पहाड़, जंगल सब आते हैं। हम उस महान परंपरा की बात करते हैं जिसका केंद्र मंदिर रहा है। आदि विश्वेश्वर जो ज्ञानवापी, जहाँ से दुनिया को ज्ञान मिला है, ज्ञान की उत्पत्ति ही उसी ज्ञानवापी परिसर से हुई है। लोग राजनीति में भले उसको नकारे, लेकिन सच्चाई ये है कि उसी ज्ञानवापी परिसर से आज दुनिया जो मालूम।
ठीक, मदन जी आप कुछ कहना चाह रहे थे? जी।
आप कह रहे थे कि काशी राजनीति का केंद्र होता जा रहा है, तो होना चाहिए, अच्छी बात है। उसका कारण मैं बता रहा हूँ। गौतम बुद्ध को भी स्वतः को मान्यता प्राप्त करना था आचार्य के रूप में, तो प्रथमोपदेश आके यहीं देते हैं, तब दिग दिगंत तक उनकी ख्याति फैलती है, वो काशी है। और अभी आधुनिक काल में हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी बड़ौदा से लड़े, वहाँ भी सांसद रहे और वाराणसी से भी लड़े। उन्होंने यहाँ का चयन क्यों किया? क्योंकि यह राजनीतिक चेतना का, भारतीय राजनीतिक चेतना का बड़ा महत्वपूर्ण स्थान है, वो काशी है।
जी।
और वो हर तरह से राजनीतिक विचारधारा को प्रभावित करती है। उस केंद्र बिंदु में आके उनका लड़ना, यानी बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, सबको प्रभावित करता है। और इन कारणों से ये राजनीति का प्रमुख केंद्र रहा है आदिकाल से, अभी भी है। और प्राचीन काल में यदि देखें तो उत्तर से लेकर दक्षिण तक के विद्वानों का जो समन्वय संगम होता था वो काशी में होता था।
जी।
तो उस कालखंड से लेकर आज तक ये प्रमुख केंद्र रहा है और रहेगा भी।
ठीक है। विश्वभूषण जी, एक बहुत बड़ा सवाल, क्योंकि आप पूरा मैनेजमेंट देखते हैं बाबा विश्वनाथ मंदिर की, लेकिन 2014 के बाद की बात करूं तो काशी तो विराजमान था, श्रद्धालु पहले भी आते थे, लेकिन सुविधाएं बढ़ी तो श्रद्धालुओं की भी संख्या बढ़ी। एक मैनेजमेंट बाबा के दरबार पर संभालना आप लोगों के लिए कितनी बड़ी चुनौती है, और क्या मानते हैं कि श्रद्धालु की संख्या में 2014 के बाद जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ से सांसद बने उसमें इजाफा हुआ, और आप लोगों के लिए सुविधाएं देना और भीड़ को संभालना वो एक चैलेंज बना है?
निश्चित रूप से बहुत ही अप्रत्याशित वृद्धि हुई है। एक मई 2024 को हम लोगों ने मंदिर परिसर में एक मंदिर अर्थव्यवस्था विषय पर एक वर्कशॉप आयोजित किया था। तो उस वर्कशॉप के लिए जब आंकड़े निकाले गए तो ये निकल कर आया कि एक वर्ष चार माह के भीतर, यानी एक तेरह दिसंबर 2021 को जब कॉरिडोर का उद्घाटन हुआ था, तब से लेकर 30 अप्रैल 2024 तक दो वर्ष चार माह का समय होता है। उस दो वर्ष चार माह में लगभग 16 करोड़ लोगों ने श्री काशी विश्वनाथ मंदिर में आकर विश्वेश्वर के दर्शन प्राप्त किए थे। जो हमारे चार गेट हैं उन पर वो हेड काउंट कैमरा लगे हैं, ये उनकी काउंटिंग है, बिल्कुल साइंटिफिक है, एनालॉग है उसका। 16 करोड़ व्यक्ति आते हैं और यहाँ आने वाले व्यक्तियों में 70 परसेंट आदमी जो होता है वो दक्षिण भारत का होता है, 20 प्रतिशत आदमी उत्तर प्रदेश के बाहरी राज्यों का होता है और 5 से 7 परसेंट आदमी वाराणसी के बाहर, मंडल के बाहर वाले जनपदों का होता है। तो इनकी यात्रा पर होने वाला समन्वित जो व्यय होता है, इनके आने पर, रुकने पर, खाने पीने पर, हम लोगों ने एक रफ एस्टीमेट बनाया कि ढाई हज़ार रुपये तो पर हेड खर्च होता होगा। तो लगभग चालीस हज़ार करोड़ रुपए उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था में केवल इसके कारण एडिशन हुआ है। तो जैसा अभी मेरे योग्य मित्र बोल रहे थे, वकील साहब बता रहे थे कि प्रारंभ से मंदिर धर्म का, कला का, संस्कृति का, अर्थ का, समस्त गतिविधियों का केंद्र रहा है। तो श्री काशी विश्वनाथ मंदिर, जहाँ तक मेरा ज्ञान है, वह मुझे लगता है कि भारतवर्ष का पहला प्राचीन धर्मस्थल का आधुनिकीकृत स्वरूप है। ये माननीय प्रधानमंत्री जी की प्रेरणा से, उत्तर प्रदेश सरकार के प्रयासों से और बाकी जो पूरी टीम एक रही होगी उनके संयुक्त प्रयास से जो फलीभूत हुआ। मुझे तो फलीभूत होने के बाद यहाँ कार्य करने का अवसर मिला है, तो मैं आपसे आंकड़े शेयर कर रहा हूँ। जिन्होंने यहाँ इतनी मेहनत करके इस बड़ी परिकल्पना को साकार किया है, उस परिकल्पना के साकार होने के बाद आप देखिए अर्थ में कितनी प्रगति हुई है। बात आपने की इससे पहले कि राजनीति का केंद्र हो रहा है, तो राजनीति का आधार होता क्या है? भावनाएं और अर्थ। तो अगर अर्थ भी यहाँ है और भावना विश्वेश्वर से ऐसी जुड़ी है कि मुझे यहाँ अभी कार्य करते हुए आठ माह हुए हैं लगभग, और आठ माह में अभी कुछ दिनों पहले मैं छुट्टियों पर गया हुआ था, तो मुझे जो फोटो आते थे मंगला आरती के और उसके जो हमारा कैमरामैन भेजते हैं, मैं तुरंत दिखाता था अपने बच्चे को, मेरी बेटी है छोटी, दिखाता था, देखो बेटा बाबा का दर्शन कर लो। तो बिटिया ने एक दिन मुझसे कहा कि पापा वही आठ साल की है, उसने कहा पापा मुझे लगता है कि हम लोगों से ज़्यादा तो आप बाबा विश्वनाथ को मिस करते हो। तो यह भावना का केंद्र इस तरह का है। काशीवासी जो यहाँ पर है, जो दैनिक दर्शनार्थी हैं, मैं देखता हूँ लोगों की आंखों में आंसू होते हैं, आते हैं। तो महादेव से ये जो सानिध्य होता है, ये जो कनेक्शन है, वो आदिम है। और जिसकी बात आप कर रहे हैं कि वो आपने धर्म वाला ये सांप्रदायिक राजनीति की बात की, तो धर्म संप्रदाय ये तो ठीक है, आपने जैसा बताया परिवर्तन होता रहा है, तो परिवर्तन सभ्यता का भी हुआ है, मनुष्यों का हुआ है, मनुष्यों के मत का हुआ है, लेकिन लाखों वर्षों से काशी में बहुत बार मतांतरण हुए हैं, अंत में घूम फिर कर सब सनातन पर ही पहुंचते हैं।
बिल्कुल आपकी बिल्कुल आपने ये जो बात कही कि भावना जुड़ी होती है, क्योंकि हमने देखा सावन के वक्त भी जो श्रद्धालु थे रात रात भर से लाइन में लगे थे और काफ़ी भीड़ में लगे थे, लेकिन बिल्कुल भी उनको कोई कष्ट नहीं हो रहा था, उनको बाबा के दर्शन करने थे। और अच्छी बात यह है कि प्रबंधन इतना मजबूत है, क्योंकि हमने भी देखा वो बिल्कुल भी किसी ने कोई शिकायत नहीं करी और कहा कि बहुत अच्छे से मैनेज होता है और दर्शन करके वापस आते हैं और उनकी वो खुशी जो उनके चेहरे पर नजर आती है, ये कैसे हो पाता है, कितना मुश्किल है, क्योंकि इतनी सारी भीड़, कई मंदिरों में ऐसी समस्या देखी जाती है कि भीड़ तो बहुत होती है लेकिन उसके बावजूद भी श्रद्धालु दर्शन अच्छे से नहीं कर पाते। लेकिन यहाँ जो श्रद्धालु निकलते हैं, भगदड़ की भी घटनाएं होती हैं, लेकिन यहाँ जितने, और सावन में तो रिकॉर्ड टूट गया था इस बार, फिर कैसे होता है ये मैनेज?
और कई बार भगदड़ की भी घटनाएं हो जाती
बहुत ही रुचिकर विषय आपने उठाया है। सावन से पहले मेरा भी पहला श्रावण मास था और जैसी इस बार जिस तरह से क्राउड मैनेजमेंट जो करना पड़ रहा था, श्रद्धालु जितनी संख्या आ रही थी, तो लग रहा था सारे रिकॉर्ड टूटेंगे, बहुत बड़ी संख्या आएगी। इसमें दो तीन चीज़ें हैं जिसको मैं ऐड करना चाहूँगा। सबसे पहला तो यह कि बिल्कुल टॉप लेवल से मॉनिटरिंग, श्री काशी विश्वनाथ मंदिर की व्यवस्थाओं की मॉनिटरिंग जो होती है वो बिल्कुल एकदम उच्चतम स्तर से होती है।
हम्म।
माननीय मुख्यमंत्री जी तक ने एक दिन पहले आकर यहाँ पूरा देखा हम लोगों का प्रेजेंटेशन कि आप कैसे श्रद्धालुओं की जो संख्या आएगी उसको नियंत्रित करेंगे, रेगुलेट कैसे करेंगे। मंडलायुक्त वाराणसी महोदय हैं, यहाँ के पुलिस आयुक्त, सब सारे उच्चाधिकारियों ने बैठकर बैठक ली, बाहर की पूरी प्रबंधन व्यवस्था उन्होंने देखी। सब होने के बाद काशी में, आप लोग काशी के स्थानीय निवासी हैं, मैं तो अयोध्या का रहने वाला हूँ, अयोध्या में मेरा जन्म हुआ है। आप लोग कहते हैं कि काशी तो भगवान विश्वनाथ ही चलाते हैं। तो ये सब होने के बाद एक नया जो नवाचार किया गया था, जिसके कारण इस वर्ष मैं मानता हूँ कि महाशिवरात्रि पर और श्रावण मास में दोनों में पिछले वर्ष भी की संख्या से अधिक संख्या में भी लोग आए, लेकिन इसके बाद ही प्रबंधन वास्तव में हम लोग उम्मीद जो कर रहे थे उससे भी बेहतर हो गया। तो उसमें एक एडिशन ये हुआ था कि इस बार श्रावण मास के प्रत्येक सोमवार को, जो श्रावण सोमवार बहुत क्राउडेड होता है, एक नवाचार जो बिल्कुल डिफरेंट था, सारे व्यवस्थाओं से भिन्न था, वह ऐड किया गया कि एकादश शिवलिंग पर श्री काशी विश्वनाथ मंदिर न्यास द्वारा स्वयं रुद्राभिषेक भी कराया गया। नहीं तो होता क्या था कि इतनी ज़्यादा भीड़ जब आती थी श्रद्धालुओं की, चारों तरफ बैरिकेडिंग लगे हुए हैं, तो महादेव का वह विशिष्ट आराधना, अलग अलग जो शिवलिंग हैं, विश्वेश्वर पर तो जल चढ़ता था, बाकी की आराधना नहीं हो पाती थी।
अच्छा। हम्म।
तो यह विचार आया कि उत्सव तो भगवान महादेव का है, तो बिल्कुल मतलब ये एनालॉगी थी, यही बात हुई, कमिश्नर सर से बात हुई यहाँ पर मंडलायुक्त महोदय से, तो ये कहा गया कि ये तो सर ऐसा हो रहा है कि मान लीजिए हमारे दादाजी का जन्मदिन है, हमने पूरे शहर को बुलाया और फिर कहा दादाजी किनारे बैठिए, पहले शहर वालों को अटेंड कर लें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो करना यह है कि महादेव का अभिषेक करना है।
एक, एक मैं बहुत जल्दी एक और सवाल ले लेना चाहूँगी क्योंकि फिर और बात करते हैं। प्रसाद को लेकर बहुत अब बहुत ज़्यादा संशय हो गया है अब, क्योंकि काशी विश्वनाथ का भी प्रसाद लोग लेकर जाते हैं और लोगों के अंदर अब मन में शंका आ गई है तिरुपति बालाजी के प्रसाद को को लेकर, बहुत इस वक्त चर्चा का विषय है। यहाँ पे फिर कैसे आप संतुष्ट कर रहे हैं श्रद्धालुओं को, क्या यहाँ पे भी ऐसा कुछ है?
श्री काशी विश्वनाथ मंदिर न्यास अधिनियम जो बना हुआ है, उस अधिनियम में यह पहले से निहित है कि श्री काशी विश्वेश्वर की सेवा में लगने वाले सभी व्यक्ति जन्म से एवं by practice and by birth, जन्म से एवं मान्यता से सनातन धर्मी होंगे। यह पहले से हमारे यहाँ अधिनियम में लिखा हुआ है। तो एक तो इसको स्ट्रिक्टली फॉलो किया गया। दूसरे जो फूड सेफ्टी के स्टैंडर्ड्स हैं उसकी लगातार हम लोग मॉनिटरिंग करते रहते हैं, लैब्स में टेस्ट होता रहता है। इसको और उच्चीकृत करने के लिए लगातार सीसीटीवी मॉनिटरिंग हो। आजकल ऐसे भी इंसिडेंट आ रहे हैं कि लोग अपनी आइडेंटिटी छुपा कर, नाम बदल कर कई बार इस तरह के मिसरेंट्स एक्टिविटी करते हैं, फिर वीडियो बनाया, सर्कुलेट किया। तो इसको और प्रबंधन बेहतर करने के लिए कल ही हमारे बोर्ड की बैठक हुई थी, वहाँ एक बड़ा निर्णय लिया गया है कि इस समय इसको और स्टैंडर्डाइज करेंगे तो शीघ्र ही यह व्यवस्था भी आपको देखने को मिलेगी।
चलिए हम आखिरी पड़ाव पर सर ज्ञानवापी का मुद्दे पर बात करेंगे।
क्या अयोध्या के बाद अब काशी की बारी है? और ज्ञानवापी पर, क्योंकि आप लोग पैरवी कर रहे हैं, आप भी लोग लगातार ये लंबी लड़ाई लड़ रहे हैं, उसमें क्या सफलता मिलेगी या लंबा संघर्ष करना पड़ेगा अभी?
मैं प्लेंट नंबर नाइन हाई कोर्ट में चल रहा है, कृष्ण जन्मभूमि का पक्षकार भी हूँ, यानी कृष्ण जन्मभूमि के मुक्ति का भी याचिका करता हूँ। और सौभाग्य रहा कि आप अयोध्या से हैं। कार सेवा में गोलियां जब चल रही थी नब्बे में, मैं भी झेलने वालों में लाठी चार्ज से लगायत, और जब तक ढांचा नहीं गिरा तब तक प्रतिबद्धतापूर्वक लगा रहा। तो ये मेरे जीवन का ये पक्ष है कि संयोग रहा, ईश्वरीय विधान कुछ होगा कि अयोध्या मथुरा काशी में कहीं न कहीं मेरी सेवाएं अर्पित हो रही हैं। मैं मानता हूं कि ये सभ्यता का संघर्ष है और स्वतंत्रता के ठीक बाद मजहब के नाम पे देश का विभाजन हुआ और हमारे हुक्मरानों ने ध्यान नहीं दिया कि आने वाले समय में जैसी नीति हम मध्यमार्गी अपना रहे हैं, जैसी उदार नीति अपना रहे हैं, ये फिर विभाजन के नींव रख सकता है। सावधान लोग नहीं हुए, वो ब्रेक 2014 में लगा है। इसलिए मानना है कि हमारे जो भी मंदिर हैं, देवालय हैं, वो मुक्त होने चाहिए और पुनः हिंदू इकोनॉमी, हिंदू टेम्पल जो अर्थशास्त्र है हमारा मंदिर का, वो पुनर्जीवित होना चाहिए। हिंदू यानी सनातन का जो सरोकार रहा है मंदिरों से, आवश्यकता से अधिक है तो मंदिर को दे जाइए, अभाव है तो मंदिर से ले जाइए। मल्लशाला, व्यायामशाला, आरोग्यशाला, सबका सरोकार, विद्यालय, सब कुछ मंदिर के ही द्वारा गवर्न होने चाहिए। जब सना आम सनातनी का सरोकार मंदिर से होगा, उसे कुछ न कुछ प्राप्त होगा। एक वनवासी, आदिवासी, गरीब को तो वो कभी धर्मांतरित नहीं होगा, मतांतरित नहीं होगा।
जी।
हम हमारा प्रयास वही है कि वो व्यवस्थाएं पुनर्जीवित हों, क्योंकि हमारी संस्कृति का वो मूलाधार है। और इस विषय पर मैं गारंटी के साथ कहता हूँ, अयोध्या हमारी हो गई है, काशी भी आपकी हो रही है, मथुरा भी आपका होगा। कृष्ण लला पुनः विराजेंगे, बांसुरी बजाएंगे और सुदर्शन चक्र भी चलाएंगे।
ठीक। सर, काशी पर, ज्ञानवापी पर आपसे जानना चाहूंगा, लगातार लंबी लड़ाई लड़ रहे हैं, कामयाबी लंबी होगी अयोध्या की तरह या बहुत जल्दी हम पहुंचेंगे?
देखिए, न्यायालय अपनी प्रक्रिया के हिसाब से काम करता है। न्यायालय की प्रक्रिया जो है वो चल रही है, लेकिन अब परिस्थितियां बदली हैं। राम जन्मभूमि की परिस्थिति अलग थी, विचारधारा जो है कहा जाए कि सनातनी विरोधी विचारधारा इस देश पे काबिज थी, जिसके कारण जो है उन्नीस सौ सैंतालीस से लेके जो है अब तक जो है ये राम जन्मभूमि का मुद्दा चला। लेकिन वो परिस्थितियां नहीं है। अब सनातन धर्मी या उस विचारधारा के लोग जगह हैं।
चाहे वो सत्ता में रहे हों चाहे सत्ता के बाहर, आम जनता भी जग चुकी है। ये चाहती है कि जल्द से जल्द निर्णय हो और हम लोगों पे भी दबाव रहता है, न्यायालय पे भी दबाव रहता है कि जो करना है जल्दी जल्दी सुनवाई करिए, जल्दी फैसला लाइए, क्योंकि हर तारीख पे लोग, आम लोग पूछते हैं कि आज क्या हुआ, आज क्या हुआ।
जी।
मीडिया से लेके आपका मीडिया भी काफ़ी एक्टिव रहता है इस संदर्भ में। तो अब वो परिस्थिति ने हमें लगता है कि ये निर्णय दो साल ढाई साल मैक्सिमम चलना है और ये निर्णय इसके अंदर आ जाएगा। सारी एसआई सर्वे रिपोर्ट भी माननीय जिला कोर्ट के पटल पे आ चुकी है उनके संज्ञान में, यानी सारे एविडेंस जिसको हमने दावा में अपने, जिसको हम लोगों ने दाखिल किया था कि ये मंदिर के, ये हमारे मंदिर के प्रमाण है, उसको न्यायालय ने अपनी आंखों से एसआई सर्वे के माध्यम से वैज्ञानिक प्रमाणित रूप से जो है न्यायालय में सारे साक्ष्य मंगवा लिए हैं। अब उस पर बहस होनी है, अब उस पर जितना समय ले ले, हम लोगों का दबाव है, प्रयास है और जन भावनाओं भी ये कह रहे हैं कि जल्दी इस पे बहस हो, सुनवाई हो, निर्णय हो, इसलिए बहुत जल्द जो है बाबा विश्वनाथ जो है मुक्त होंगे।
जी।
और वो कहा जाए कि वो परिसर जो ज्ञानवापी, ये पुनः जो है सनातन धर्मियों या हम लोगों को मिलना है, इसमें कहीं कोई संशय नहीं है।
जी। चलिए, मैं माफी चाहूंगा, मेरे पास वक्त की, अगर दो शब्द आपको कहने तो जल्दी से कहिएगा।
आ, अभी हमारे साथी अधिवक्ता की बात को ही मैं पुष्ट करते हुए इसमें और भी विस्तार दे रहा हूँ। आ, आपने राजनीतिक परिदृश्य का देखा होगा, अभी मिडिल ईस्ट में जो कुछ चल रहा है, ये आग ठंडी होने दीजिए, लोगों की चेतना भारत में भी जागेगी। और दूसरी बात ये बता दें कि आप मैक्सिमम मुस्लिम सांसदों की संख्या 49 थी इस देश में, आज कितनी रह गई है, उन्हें भी मालूम है कि इस देश की चेतना हमारी हैसियत क्या है, पहुंचा दे रही है, इसलिए उनमें भी जागरूकता फैल रही है।
जी।
इसलिए मैं देखा हूं कि हमारे बीच में उनके पक्षकार भी आते हैं, तो वो समन्वय का रास्ता तलाश रहे हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ चर्चा करने के लिए। तो देखिए, Modern Banaras पर बात कर रहे हैं, मुद्दों की बात कर रहे हैं। Modern Banaras क्या वाकई में बनारस में कुछ काम हुआ और क्या कुछ होने की संभावना है, ज्ञानवापी पर भी बात की। हर सेक्टर से हमारे साथ जुड़े लोग, जो लोग हैं वो जुड़ेंगे, उनसे भी हम बात करेंगे कि वो Modern Banaras में क्या देखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, thank you very much ji.
बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ मंच में, अ, सवालों का जवाब देने के लिए। काशी कॉरिडोर, अ, कितना विकसित हुआ और कितने श्रद्धालु पहुंच रहे हैं दर्शन करने के लिए, इसका रिकॉर्ड आप समझ सकते हैं, अ, जो, अ, बताया गया, क्योंकि लगातार श्रद्धालुओं की संख्या लगातार बढ़ रही है और, अ, साथ ही ज्ञानवापी को लेकर भी तमाम चर्चाएं रही, लेकिन अभी मामला ज़रूर कोर्ट में है, लेकिन, अ, क्योंकि बनारस है, भावना से जुड़ा ये पूरा बनारस है, काशी है, और इस पर और भी चर्चाएं करेंगे हम।